देर पेरेंट्स बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का दरोड स्कुल में नवदर विद्याला क्लास 6 का एप्लिकेशन फॉर्म आ चुका है एप्लिकेशन फॉर्म को कैसे फिल करना है सब कुछ आपको बता जाएगा बिल्कुल जल्दी बाजी नहीं करनी है आपके पास अभी दो महीने का समय यानि कि देखिए आज है 16 जुलाई और आपको समय दिया गया है 16 सितंबर तक यानि कि पूरा आपका 15 दिन समय बज़ी गया जुलाई में इसके वाद अगास्ति का सितंबर तो हड़ बड़ी नहीं करना है सब कुछ आपको बताय जाएगा साथ ही एक्जाम आपका गुण फेस में होने वाला है 18 जनवरी और 12 अप्रिल ठीक है किन बच्चों का एक्जाम किस स्टेट वाले बच्चों का एक्जाम कब होगा इस वीडियो मैं मैं बिलकुल एक्स्प्रेंड करूंगा एक एक राज्य के लिस्ट होगी यहाँ पे कि 18 जनवरी को किन बच्चों का एक्जाम है और 12 अप्रेल को किन बच्चों का एक्जाम होने वाला है साथ ही कौन सी वेबसाइट पे जाकर आप एप्लिकेशन फॉर्म देख सकते नवदय विद्यालाई समीति आपको सर्च करना है जैसे आप नवदय विद्यालाई समीति सर्च करेंगे यहाँ फिर आप वेबसाइट एक नोट कर दीजे इसके बाद आपको नवदय.gov.in यहाँ से भी आपको यह साइट मिल जाएगी यहां से नवदय विद्यालागा form जो है application form class 6 का उपन हो जाएगा देखिए यहां पे लिखा हुआ है click here to submit online application form class 6 नवदय विद्यालागा selection test 2015-2025 click किया मैंने तो देखिए यहां पे क्या क्या चीज़ें आपको दिखेंगे click here for registration यहां registration करना है उसके लिख करना है registration करना मैं बताऊंगा बिल्कुल अभी जल्दी वाजी नहीं है सब कुछ समझना है साथ ही हम आपको बताएंगे क्या क्या changes हुए है district पहले district वाला जो domicile वाला था ना इसमें क्या changes हुआ है मैं आपको बताऊंगा किन बच्चों का एक्जाम कब है क्या date of birth में कोई change किया गया है age की eligibility में कोई change किया गया है सब कुछ बताऊंगा wait कीजिए है ना चले देखिए अगर आपने application form जब आप भर लेंगे ठीक है तो registration form जब आप registration कर लेंगे तो registration form यहां से download कर सकते हैं अपना registration number प्राइट सकते हैं देखिए आप prospectus यह prospectus आपके लिए जरूए हैं यहां सभी चीजे जितनी भी चीजे यहां लिखी हुई है prospectus मैं download करके आपको बता दे रहा हूँ देखिए यह आगया prospectus देखिए बिलकुल नया सा है ना जैसे आप नए बच्चे हैं अभी तैयरी करें 2025 के लिए है ना तो बिलकुल नया prospectus रेडी हो के आ चुका है एक एक चीज पूरा detail syllabus नेके हर चीज यहां पर दी हुई है हम आपको सब कुछ explain करेंगे है ना last तक जुड़े रहिएगा बस सब कुछ explain आपको क्या जाएगा कब किसका exam होने वाला है सब कुछ बता जाएगा दो फेस में exam होगा ठीक है दो फेस में आपका exam होगा कौन सी website आपको मैंने बताई नवदय.gov.in की website पर नवदय भी जाने समीती सच के आप यहां तक application form तक पहुंस सकते हैं और कैसे registration करना हुआ आपको उसका process यहां पर दिख जाएगा चलिए आप आगे बढ़ते हैं तो अब ही मैं बताऊंगा यह date note कर लीजिए यह date आप सभी note कर लीजिए क्या है 16 सितंबर ठीक है 16 सितंबर आपकी large date है और याद रहिए कि पिछले बार की तरह गलती नहीं करनी है कुछ बच्चों ने large समय में form बर रहे थे तो अभी है तो अभी 2-4 दिन रुकिया आपको पूरा process बता दिया जाएगा अभी आपको बता दिया जाएगा जुड़े रहिएगा पिछले साथ साथ से लगातार नवोदय विद्यालय वस्यानिक स्कूल की बच्चों को तैयारी कर रहे हैं हम पता है बच्चे कैसे तैयारी करते हैं किस तरीके से उनको पढ़ाना है किन चीजों की जरूत पढ़ती है तो जुड़कर आप बहुत ही अच्छे से guidance पा सकते है साथ में बहुत अच्छे से पढ़ाई कर सकते 16 सितंबर लाज जेट है इसमें हरबड़ी नहीं करनी है अब देखिए दो फेस में एक्जाम है मैंने बताया आपको ठीक है दो फेस में एक्जाम है एक एक्जाम है 18 जनवरी 18 जनवरी 2025 को अब 18 जनवरी 2025 को किन बच्चों क एक्जाम होने वाला है देखिए यहां पर ध्यान से यहां पर ध्यान से देखिए यहां मैं पढ़ रहा हूं इन इस्टेट ऑफ आंधर प्रदेश ओके असम अरुणांचल प्रदेश एक्सेट दिबांग वेली एन तवांग दिटिक मतलब यह दोनों डिश्टिक को छोड़ कर बाकी पूरे अरुणांचल प्रदेश में आपका एक्जाम होने वाला बिहार में होने वाला एक्जाम छक्तिसगर्ड गोवंग यह इस्टेट है उनके अंतरगा दो जिले में पसनी होगा बाकी अगर पूरे जिले स्टेट का नाम लिखाओ मतलब पूरे स्टेट में जितने भी जिले है आप जेगा नगुदे विद्याला का एक्जाम यह आपे होगा ठीक है हिमांचल प्रदेश एक्सेप चमबा हो गया किन अर हो गया इसके पाद मंडी, सिरमोर, पुल्लू, लहौल और स्पीर्ती एंड सिम्ला इतने डिस्टिक में नहीं होगा और बाकी हिमांचल प्रदेश में जितने भी डिस्टिक वाह होगा जम्मु एंड कस्मीर अलिफॉर्प जम्मु एंड जम्मु टू एंड संबारिजियन में होगा आप उनका एक्जाम कब को बता हुए यूनियन टेरिटरी और अंड मान निकोबार हो जाएगा आइसलेंड यह अंड मान निकोबार दीप समू चंदिगर दादर और नगरहवेली दमन अंदीव लक्ष दीप एंड फुडूचेरी इतने जगा आपका एक्जाम होने वाला समझि यहाँ पर कवर है कुछ जो यहाँ पर जिले छोड़ दिये गया है किसी राजे के तो वह अलग है और बात ही जो बच्चे बच गए जो नौर्थिस्ट वाले बच्चे है ठीक है नौर्थिस्ट लिए उनका एक्जाम कब होने वाला है कब होने वाला 12 अप्रेल को देख लो आना बिल्कुल नहीं है आप सभी को प्रोसेस स्टेप बाई स्टेप बताया जाएगा बस अब अपनी पढ़ाई को कंट्यूनी कीजिए किसी दिन एप्लिकेशन फॉर्म के लिए समय निकाल लिए बढ़िया और आपका एक्जाम जनवरी में होने वाला है ज्यादा तर जम्मु एन्ध कस्मीर में यceğा 18 जनवरी को था लेकिन यहाँ पर क्या लिए पर जम्मु one two and समभा में आपका एक्जाम होगा यहां जब 18 जनवरी और उसके अलावा जो जम्मु एंड कस्मीर में जिते रिया है वहाँ पे 12 अप्रेल को होगा में घाला है मिजोरा नागालेंड नौप थिस्ट उत्तरपूर्वी जितने भी राजिय हैं यहाँ हो गया इन दिस्टिक ऑफ दिवांग वैली एंड तवांग ऑफ अरुनांचर प्रदेश जो वहाँ बच गये थे ठीक है इन दिस्टिक ऑफ चंबा देगे हिमांचर प्रदेश के जो जिले बच गये थे वहाँ एक्जाम कब होगा 12 अप्रेल को होगा यह लिस्ट हो गई एक बर मिला लिजे आप किस राजे से बिलॉंग करते हैं सिंपल से अपना राज देख लिए यहां पे लिका उत्तर प्रदेश मतलब कि आपका एक्जाम होगा 18 जनवरी को आप 36 गर से आपका एक्जाम होगा 18 जनवरी को जहां पर कुछ कंडिस्ट है वहां पर ब्रैकेट लगा दिया गया है तो बस आप अपना इस्टेट देखिए और आप एक्जाम के लिए बिल्कुल भीट जाएए आप आप समय नहीं विटा लेना है हमको सेलेक्शन मतलब लेना है तो अच्छे से पढ़ना पड़ेगा तभी आपका सेलेक्शन होगा तो देख लीजे डेट और बात करे 30 से 31 जुलाई ठीक है 31 जुलाई 2015 के बीच बच्चे का जन्म होना चाहिए डेट ऑप बर्थ ये होनी चाहिए अगर इस डेट में भी है तो भी चलेगा इस सेम तो सेम डेट में भी है तो भी चलेगा ठीक है इनके बीच में बच्चे का जन्म होना चाहिए अगर ये दोनों परके आपको पूरी जानकारी दी जाएगी, step by step process बताय जाएगा, क्या changes किये गया है, सब कुछ बताय जाएगा, अगर आप तैयारी करना चाहते हैं, तो बिल्कुल द्रोड स्कूल के साथ जूड कर बहुत ही बहती नंग से नवदय विद्याले की तैयरी कर सकते हैं, इन अब उसी तरीके से उनसे ज्यादा महिनक करके और अच्छा रिजर्ड लेकर आना है, द्रोड स्कूल से जूड कर आप recorded batch के माध्यम से, live batches के माध्यम से, नवदय विद्याले सैनी की स्कूल आरे में इसकी तैयरी कर सकते हैं, नवदय विद्याले की तैयरी के लिए हमारे नवदय विद्याले की तैयरी के लिए हमारे एक नया batch भी स्टार्ट हो रहा है, उसमें जूड कर भी तैयरी कर सकते हैं, और यह हमारा latest batch है, नवदय लाइब बैच, इसमें जूड कर आब बहुत ही बैटिन नंग से तैयरी कर सकते हैं, नवदय विद्याले की तैयरी के लिए हमारा recorded batch, इससे पहले जो बता है, वो live batch था, यह recorded batch है, recorded batch से भी तैयरी कर सकते है, सैनी की स्कूल नवदय विद्याला और RMS, तो हमारा इसमें daily 5 p.m. to 7 p.m. class होती है, हर कुछ provide किया जाता है, जो exam निकालने के लिए आपके जरूरी है, अब एक सवाल आता है, कैसे enroll करना है, प्लेश्टोर पे जाके द्रोड स्कूल का आप इस्टॉल कीजिए, courses दिख जाएंगे, वहां login कर लीजिए, इतने सारे courses है, किसी पे enroll हो जाएंगे, द्रोड स्कूल के YouTube चैनल को जरूर से जरूर आप सबस्राइब कर लिजिए, बेल आइकन पे क्लिक कर लिजिए, ताकि जितने भी information और notification सबसे पहले आप तक पहुंच जाए, exam से related information हो, application form से rated हो, exam में पढ़ाई में क्या question आ रहे हैं, कैसे पढ़ाई करना है पढ़ाई से rated हो, सब कुछ आपको सबसे पहले बताया जाएगा और सही समय पर बताया जाएगा, साथ में द्रोड स्कूल के टेलिग्राम चैनल पर जूड़ जाए, यहां notification सबसे पहले share किये जाते हैं, सब कुछ बताया जाएगा आपको step by step process, ठीक है, सब कुछ ऐसा नही है, कि आपको कुछ छोड़ा जाएगा, कि application form, admit card, जब भी आपके exam से rated, सैनिक इस्कूल नवुदे विद्याल आरे में से rated, जो भी चीज़ आएगे, आपको guide किया जाएगा, सब कुछ अच्छे से बताया जाएगा, जल्दी बाजी नहीं करना है, बार बार बोरो application form भरने म जल्दी बाजी नहीं करना है, कि रुणार को आपने अरबन कर दिया, माता पिता का नाम ही गलत कर दिया, ये सब ही नहीं करना है, ठीक है, correction window है, open होगी, आईसा नहीं सोचना है, correction window को नहीं मानना है हमको, होगी ठीक है, अलग बात है, लेकिन आपको ये नहीं सोचना है, correction window क्लास फिप्त में है यह क्लास सिक्स में सैनिक स्कूल के लिए तैयरी करना चाहरा है किसी के भी तैयरी से रेटेड आगर आपको जानकरी चाहिए तो हमारे यहां आपको कम्प्लीट चाहरी दी जाएगी और किस तरीके से ताहरी करना तो सब कुछ step by step प्रोसेस बताया जाएगा इस help line नमबर पर कॉल करके आप information ले सकते हैं तो application form भरने की last date आपको बता दी गई कब है 16 सितंबर मतलब 2 महिने का exact समय आपके पास और exam की date क्या है दो face में exam होगा एक exam होगा आपका 18 जनवरी को और दूसरा exam होगा आपका 12 अपरेल को किस राज्य में exam होने वाला 18 जनवरी को और किस राज्य में आपका exam होने वाला है 12 अपरेल को क्योंकि आप ज़्यादा समय नहीं रहेंगे और तयारी का सबसे सही मौका है याद रखिए इससे ज़्यादा लेट करेंगे तो आप देखिए इससे ज़्यादा लेट करेंगे तो मैं ये भी नहीं कहूंगा कि आपका स्लेक्शन होगा ही नहीं लेकिन चांसेस कम हो जाएंग चांसेस कम हो जाएं क्योंकि आप समझ यह केवल ओ केवल 6 महीने के लगभाग समय है, 6 महीने का समय है, 6 महीने में आपको math cover करना है, mental ability cover करना है, language का section cover करना है, आपको reason का भी तो समय चाहिए न, अच्छे से practice करनी है, mock test model की, तो तयारी का बिलकुल सही समय है, जोड़कर आपको जनकरी चाहिए, तो आप comment box में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं, हम बिलकुल लेकर आएंगे उससे रिटेट वीडियो, जो भी आप comment box में लिखेंगे, जो भी जनकरी चाहिए, comment box में लिखकर हम उससे रिटेट वीडियो लेकर आप मिलेंगे, ठीक है, चलिए फिर मिल इसी प्रकार के वीडियो के साथ